भाई साहब इसे कहा जाता है जिगर बाला मेर जहां भी जाते हैं चाह जाते हैं नेपाल के लोग तो इनका दिवाना था ही था ही बट दुनिया इनके दिवाने बढ़ रहे हैं दोस्तों मैं बाद कर रहा हूँ काठमांडू महानागर पालिका के मेर बालेंसा के बारे में मतलब यह जहां जाते हैं लोग इनका दिवाना हो जाता है इनके सोच जिस तरीके से नेपाल को जो आगे लेकर आने की जो सोचनी की समता है वो कुछ अलग डिफरेंट है जितने भी नेपाल में आज दक नेता हुए हैं उन सब इसे डिफरेंट अप्रोच रखते हैं दोस्तों जब यह ब्राजिल पहुचे हुए थे तो इनको काठमांडू सिटी में रह रहे हैं जितने भी सुकुमबासी लोग हैं उनके बारे में बात करना था कि वहाँ पर सुकुमबासी को किस तरीके से बेवस्ताफन किया जा है उन्हें ने जिस तरीके से अपने इस प्रोब्लेम को लोगों के सामने दुनिया के सामने रखा और इस तरीके से किस तरीके से इसको सॉल्व किया जा सकता है उसके बारे में जो बताया दुनिया दंग रह गई और वाख़ी में कहा जाता है कि भाई educated person और dedicated person जब एक कुर्सी पे चला जाता है तो वाख़ी में कुछ कर जाता है बालेंसाजी ने वहाँ पर बताया कि जितने भी यहाँ पर काठमांडू में सुकुमबासी है सुकुमबासी अगर आपको नहीं समझ में आ रहा होगा तो मैं बता दू कि सुकुमबासी उन लोगों को कहा जाता है जिनके पास न रहने के लिए घर है और न की जमीन है उन लोग जो सुकुमबासी है वो किसी और जगह से हमारे ही देश के किसी और गाउं से किसी अलग तक्वे से किसी अलग जीले से हर लोग कमाने की इस्तिती में यहाँ पर काठमांडू सिटी में आये हुए है और वो लोग एक वो सुकुमबासी बनकर यहाँ पर अपने जीवन ब्यक्तित कर रहा है, तो यहां पर हमारी कोशिस ये होना चाहिए, मेर बालेंसा ने बताया कि हम लोगों का कोशिस ये होना चाहिए, हमारा अप्रोच ये होना चाहिए कि जितने भी नेपाल में, चाहिए वो छोटा गाउ हो या बड़ा सिटी हो, हर एक गाउ में, हर एक सिट में अच्छे से रोजगार उत्पन किया जाए लोगों को इवावों को रोजगार जब दिया चाने लगेगा तो कठमांडू जो महानगर है वहाँ पर ट्राफिक बहुत ही सारा कम होगा और इस तरीके से जो लोग ब्योपार के लिए जो लोग ब्योसाय के लिए कमाने के उनका चाप थोड़ा घटेगा और जो कठमांडू महानगर है वहाँ का जो सुकुमबासी का संख्या है वह आटोमेटिक घटने लगेगा और वास्तों में दोस्तों देखा जाए तो कठमांडू महानगर में रह रहे हैं जितने भी सुकुमबासी है 95% कहा जाता है कि जाओ में भाई खेत बारी है जिनका घर है वो लोग जाकर कठमांडू में रह रहे हैं और आपको सुकुमबासी बता रहे हैं और कठमांडू में अपने लिए जमीन का डिमांड कर रहे हैं तो कहीं न कहीं ये कठमांडू में रह रहे हैं पहले से जो लोग है उनके उपर जादेती होने लगेगी और एक city का एक criteria होता है जितना वो easily इसे manage कर सकता है जब ज़्यादा overall crowd हो जाएगा तो उसका manage भी करना उत्रा ही मुश्किल हो जाता है overall दोस्तों जिस तरीके से approach किये है बालेंसा की किस तरीके से इसको घटाया जा सकता है नेपाल के हर एक गाउं में ही हर एक सुधा हो चाहे education के लेकर हो चाहे वो ब्यवपार और business तथा नौकरी को लेकर हो लोगों का जब समस्या solve होने लगेगा स्वास्त समस्या solve होने एक छोटे सहर में भी तो वो लोग prefer नहीं करेंगे न काठमांडू आने के लिए तो कहीने कहीं ये approach था बालेंसा का और जिस तरीके से उन्होंने इस जीज़ को address किया और इस problem का solve पर उन्होंने बात किया वाकई में ब्राचिल के लोग और वहां के जितने भी मौज़ोंद मेर लोग हैं उनसे बहुत ही ज़्यदा प्रफावित हुए सायद मुझे लगता नहीं है कि जिस तरीके से उन्होंने तकरिबन 20-25 मिनट तक अपने जो भासन दिये इंगलिस में सायद ही नेपाल के कुछ-कुछ नेता लोग इंगलिस में ऐसे भासन दे सकते हैं और इसी त कहना है नेपाल अटोमेटिक ही एक अच्छा एक सुन्दर एक किसी देश के और तेजी से तेजी रफ्तार में बढ़ने लगेगा आपको क्या लगता है कि मेर बालें साथ जैसा और भी ज्यादा बालें होना चाहिए नेपाल में या नहीं कमेंट करके जरूर बताएगा बा मैं भी बहुत ही ज़्यादा ब्यताब था बट कुछ ऐसे सेनारियों बन गया था कि मैं फेस्केम वीडियो नहीं बना पा रहा था हैर दोसों अब से हमारी मुलकात होती रहेगी जो भी लोग हमारे चैनलों से पहले से जूड़े हुए हैं उन लोगों को तह दिल से धने ब तब तक ख्याल रखे अपना और अपने चाहने वालों का धन्यवाद